हाँ तो देखो Electromagnetic induction का हम लोग नौ क्लास कर लिए, ठीक है? नौ वीडियो लेक्चर हो चुका है। लेकिन ऐसा लग रहा है कि उसको थोड़ा सा अंदर से समझना बाकी है। यानी कैसा एक रेफरेंस चीज़ को फॉलो करते हुए अगर हमने देखा session one session two session three उससे Electromagnetic induction उतना डीप में समझ नहीं पाते हम लोग, ठीक है? तो एक चीज़ आप लोग देखिएगा कि मतलब ऐसा बोलना चाहता हूँ मैं कि आज थोड़ा सा हम लोग Electromagnetic induction का फिजिक्स को देखते हैं, समझे? इसका मैथ्स को थोड़ा दूर रखते हैं। अपना मैथ्स टीचर को बोल मत दीजिएगा साहब, समझे? तो फिजिक्स को थोड़ा देखते हैं इसका हम लोग आज कि आखिर Electromagnetic induction क्या चीज़ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कोई टॉपिक का नाम नहीं, कुछ नहीं, बस आपको समझना है। देखिए, सपोज़ कीजिए कि हमारे पास एक सोलेनॉइड है, आपको तो याद होगा सोलेनॉइड क्या होता है, ठीक है? तो मान लीजिए एक सोलेनॉइड है, एन नंबर ऑफ़ टर्न्स का इतना सेल्फ इंडक्टेंस, ये सब नहीं बोलेंगे, बस एक सोलेनॉइड है। अभी इसके साथ हम एक स्विच कनेक्ट कर देंगे, एक बैटरी कनेक्ट कर देंगे और सर्किट को क्लोज कर देंगे। तो भाई जैसे ही हम ये स्विच को ऑन करेंगे क्या होगा, एक करंट फ्लो होगा, है ना? इस सोलेनॉइड में करंट फ्लो होगा। अब करंट फ्लो होगा तो आप तो जानते ही ये चीज़ कि इसके सोलेनॉइड में एक मतलब एक मैग्नेटिक फ़ील्ड होगा जो कुछ ऐसा होगा, एक मैग्नेटिक फ़ील्ड होगा, ठीक है, मैग्नेटिक फ़ील्ड होगा। अब मान लीजिए मेरे पास एक लूप है, इस तरह से एक लूप है, मान लीजिए ये मान लीजिए लूप नंबर टू है और ये वाला जो सर्किट है ये मान लीजिए लूप नंबर वन है, ये वाला मान लीजिए लूप नंबर वन है। अब देखिए इस लूप में कोई करंट नज़र नहीं आएगा, ये भी एक कंडक्टिंग लूप है, समझे, ये भी एक कंडक्टिंग लूप है और ये तो है ही सर्किट है भाई। तो इस इस लूप में कोई करंट नज़र नहीं आ रहा, कुछ नहीं आ रहा। क्यों नज़र नहीं आ रहा? क्योंकि मैग्नेटिक फ़ील्ड जो है वो यूनिफॉर्म है।
लेकिन एक चीज बहुत इंटरेस्टिंग यहां पर, जिस समय में हम लोग स्विच ऑन किए थे एग्जैक्टली उस समय में इसमें एक करंट आ गया था एकदम से, फिर बाद में बंद हो गया, फिर ये करंट बंद हो गया। फिर हम जब दोबारा इस स्विच को जब ऑफ करेंगे फिर से एक करंट आएगा। मतलब कहने का मतलब यह है कि पहले जब आप स्विच ऑन करते हैं तो इस करंट को डेवलप होने के लिए, इस मैग्नेटिक फील्ड को डेवलप होने के लिए कुछ तो समय लगा होगा, कुछ तो समय लगा होगा। उस समय में जब करंट बढ़ रहा था, यानी आखिर करंट पहले कितना था जब ये स्विच ओपन था, फर्स्ट टाइम जब ये स्विच ओपन था उस समय करंट कितना था, जीरो था। और जब ये स्विच क्लोज किए तो इसमें करंट आई आया। सिमिलरली इस सोलेनॉइड के एक्सिस में मैग्नेटिक फील्ड कितना था जब ये करंट, जब ये स्विच ऑफ था, जीरो था। और जब आप इस स्विच को ऑन किए तब मैग्नेटिक फील्ड कितना हो गया, बी। तो जीरो से बी होने में कुछ तो टाइम लगा होगा, यानी there is a growth of magnetic field for a very small amount of time. तो जब मैग्नेटिक फील्ड का ग्रोथ हो रहा था जीरो से बी, उस समय देखा गया कि इसमें एक करंट दौड़ रहा है। इस लूप नंबर टू में कोई सेल लगा है क्या, कोई बैटरी लगा है क्या? नहीं लगा है। फिर भी एक करंट दौड़ता हुआ दिखाई दिया। कब? जब आप इस स्विच को ऑन किए और ऑफ किए। ऑन करने के बाद जब ये करंट कांस्टेंट हो गया, ये मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट हो गया, उस समय इसमें से कोई करंट नहीं दिखा, समझे? तो इसमें लूप नंबर टू में करंट कब दिख रहा है? Only while switching on this switch and while switching off this switch. While switching on current अगर इस डायरेक्शन में है तो वाइल स्विचिंग ऑफ करंट उस डायरेक्शन में होगा, उल्टा डायरेक्शन में होगा। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि जब आप स्विच को ऑन कर रहे थे तब करंट का ग्रोथ हो रहा था, मैग्नेटिक फील्ड का ग्रोथ हो रहा था। मतलब डीबी बाई डीटी क्या है? क्या है? पॉजिटिव है। और जब आप स्विच को ऑफ कर रहे थे उस समय करंट का डीके हो रहा था, आई वैल्यू से जीरो वैल्यू चला गया, बी वैल्यू से जीरो वैल्यू चला गया मैग्नेटिक फील्ड। तो जब आप स्विच को ऑफ कर रहे थे उस समय rate of change of magnetic field क्या हो रहा था? नेगेटिव हो रहा था। तो सिर्फ while switching off on, while switching on and while switching off, सिर्फ यही दोनों मोमेंट में हमको लूप नंबर टू में करंट दिख रहा है। अगर इसमें क्लॉकवाइज करंट दिख रहा है तो इसमें एंटी क्लॉकवाइज करंट दिख रहा है। तो हमको क्या समझ में आ रहा है बेसिकली, अगर हम यहां पर एक मान लीजिए एक सर्कुलर लूप लेते हैं, ये जितना बार मैं ओवरराइट कर रहा हूं उसका मीनिंग क्या है, उतने सारे उसमें टर्न्स है। जितना बार मैं ओवरराइट कर रहा हूं उतने सारे उसमें टर्न्स है। और मान लीजिए यहां पर एक एमीटर है, ठीक है, एक एमीटर है। कोई बैटरी है क्या? कोई बैटरी नहीं है, तो करंट का उम्मीद तो नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर मान लीजिए एक मैग्नेट को, जिसका ये नॉर्थ पोल है, इस मैग्नेट को अगर आप देखेंगे तो इसका मैग्नेटिक फील्ड जो है वो उस, इस एरिया को कट कर रहा होगा, यानी फ्लक्स। अगर आप इस मैग्नेट को पकड़ के खड़े रहिएगा, आप इसको मूव नहीं करेंगे इस मैग्नेट को, तो इस लूप में कोई करंट नहीं दिखेगा। क्यों? क्योंकि इस मैग्नेट का यहां पर इस एरिया पे जो मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट हो रहा है वो कांस्टेंट है। तो यही चीज फैराडे ने एक्सपेरिमेंट किया, यही चीज फैराडे ने समझा कि सिर्फ मैग्नेटिक फ्लक्स के होने से कोई करंट नहीं होता है। ठीक है, अगर आप इस मैग्नेट को इसके पास लेकर जाएंगे उस समय आप देखिएगा कि इसमें एक करंट आ जाएगा, इस लूप में एक करंट आ जाएगा। किस डायरेक्शन में आएगा ये लेंज लॉ हमको समझाएंगे, काफी इजी है। देखिए, हम नॉर्थ पोल को इसके पास लेकर जा रहे हैं, तो ये जो सर्कुलर लूप है, ये वाला फेस आप जो देख पा रहे हैं, जो फेस देख पा रहे हैं आप, उस फेस में भी नॉर्थ पोल इंड्यूस होना चाहिए। मतलब ये वाला जो फेस है उसमें नॉर्थ पोल होना चाहिए, ताकि यहां का इंड्यूस्ड नॉर्थ पोल इस नॉर्थ पोल को रिपेल कर सके। लेंज लॉ यही कहता है कि जिस वजह से करंट आया है वो करंट कुछ ऐसा आएगा कि उसके आने का कॉज को वो अपोज करेगा। ठीक है, तो यहां अगर मान लीजिए साउथ पोल हो गया, सपोज लेंस को भूल जाइए, यहां मान लीजिए साउथ पोल हो गया, तो साउथ पोल इस नॉर्थ पोल को और खींच लेगा, और अगर खींच लेगा तो यहां पर और करंट आएगा। ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये नियमों के खिलाफ है। आप फोकट में एनर्जी जनरेट नहीं कर सकते, यही लेंज लॉ है। तो इसलिए यहां पर नॉर्थ पोल आना मैंडेटरी है, कंपलसरी है, ताकि ये नॉर्थ पोल इस नॉर्थ पोल को आने ना दे और यहां पर जो करंट इंड्यूस हो रहा था वो ना हो। ठीक है, तो यहां पर नॉर्थ पोल आने के लिए कैसा करंट होना चाहिए? क्या मैंने करंट का डायरेक्शन सही बनाया है? गलत बनाया है। मैंने करंट का डायरेक्शन यहां पर गलत बनाया है, मतलब यहां पर क्लॉकवाइज करंट नहीं आएगा। अगर आप इस तरफ से देख रहे हैं तो वो करंट होना चाहिए एंटी क्लॉकवाइज। देखिए ध्यान से, मैंने नॉर्थ को बड़ा स्टाइल से लिखा है। यहां पर करंट कैसा होगा? एंटी क्लॉकवाइज होगा, ऐसा। यानी ये अगर कॉइल का प्लेन है तो ऐसा करंट होगा अगर आप इसके तरफ नॉर्थ पोल को लेकर जाएंगे तो।
सिमिलरली आप अगर इस मैग्नेट को इधर ना ले जाते हुए इधर ले जाएँगे, यानी आप नॉर्थ पोल को इससे दूर ले जाएँगे, तो यहाँ पर क्लॉकवाइज करंट जनरेट हो जाएगा, ताकि इसके इस फेस में साउथ पोल जनरेट हो। और साउथ पोल जनरेट होने से जिस नॉर्थ पोल को आप इससे दूर ले जा रहे थे वो दूर जाने नहीं देगा, यानी आप जो करेंगे उसका ऑपोजिट काम होगा, समझे? तो ये जो आप देख रहे हैं कि इसमें जो एक करंट इंड्यूस हो रहा है, इसमें कोई सेल नहीं लगा है, इसमें करंट इंड्यूस हो रहा है, बस किस वजह से? आप जो इसके थ्रू मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज किए उस वजह से। इसी को बोलते हैं Faraday's law of electromagnetic induction. यही प्रोसेस का नाम electromagnetic induction है। सिमिलरली आप अगर एक स्क्वायर लूप लेते हैं, एक स्क्वायर लूप अगर आप लेते हैं जो जमीन पर रखा हुआ है, मान लीजिए ये ग्राउंड है, मान लीजिए ग्राउंड पर रखा हुआ है स्क्वायर लूप, और आप एक मैग्नेट को इस तरह से इस पोजीशन से अगर छोड़ दीजिएगा तो हो सकता है कि वो मैग्नेट नीचे ही ना गिरे। क्या समझे? हो सकता है कि वो मैग्नेट नीचे ही ना गिरे। कैसे? क्योंकि इसके नीचे आने से इस एरिया से मैग्नेटिक फ्लक्स बदलेगा, इस एरिया से मैग्नेटिक फ्लक्स बदलेगा, और मैग्नेटिक फ्लक्स अगर इस एरिया से बदला तो इसमें एक करंट आ जाएगा। करंट कैसा आना चाहिए? ये जो ऊपर से आप देख रहे हैं फेस, वो होना चाहिए नॉर्थ पोल, समझे? ये फेस होना चाहिए नॉर्थ पोल, यानी करंट होना चाहिए ऐसा। ऐसा अगर करंट हुआ इसमें तो ऊपर वाला फेस नॉर्थ होगा, जो ये नॉर्थ इस नॉर्थ को अपोज करेगा, नीचे नहीं आने देगा। हो सकता है कि ये मैग्नेट हवा में लटक जाए, समझे? इसी को तो बोलते हैं हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लेविएशन। वो सब बहुत बड़ी बड़ी बातें सब बाद में देखेंगे, ठीक है। एक और एक्सपेरिमेंट है, अगर मान लीजिए हम यहाँ पर एक, याद रखिएगा ओवरराइट कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है, बहुत सारा टर्न्स है। अगर यहाँ पर हमने एक स्विच लगा दिया और एक सेल लगा दिया, एक सेल लगाया है हमने जिससे इस लूप में करंट होगा, और इसके सामने इसी के एक्सिस में हम एक और लूप लगाएँगे जिसमें एम मीटर हम लगा देंगे। तो ये चीज नोटिस किया गया, देखिए जब इस स्विच को आप ऑन करेंगे तो इसमें करंट I होगा, तो इसके ये लूप के अंदर जो मैग्नेटिक फ्लक्स, मतलब जो मैग्नेटिक फील्ड होगा इस लूप का, वो इस एरिया को काटेगा, इस तरह से इस एरिया को काटेगा। तो क्या यहाँ पर कोई करंट दिखेगा आपको?
दो बार दिखेगा, हमेशा नहीं दिखेगा, दो बार दिखेगा। कब? जब आप स्विच को ऑन किए थे तब, और दूसरी बात जब आप स्विच को ऑफ किए थे तब। कंटिन्यू जब स्विच ऑन है, कंटिन्यू जब स्विच ऑन है, ये करंट कांस्टेंट है, मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है, मैग्नेटिक फ्लक्स कांस्टेंट है, इसमें कोई करंट नहीं आएगा। तो करंट तभी आता है जब आप मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज करते हैं। मैग्नेटिक फ्लक्स कितना है उससे हमको कोई मतलब नहीं है, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है इस बात से मतलब है। समझ गए? तो मान लीजिए ये लूप नंबर वन है, ये लूप नंबर टू है। अब इसमें कितना ईएमएफ आएगा, इसमें कितना करंट आएगा, इसमें कितना ईएमएफ आएगा, कितना करंट आएगा, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इस बात पे होगा कि आप इसका मैग्नेटिक फील्ड को कितना जल्दी चेंज कर रहे हैं। क्योंकि इसका मैग्नेटिक फील्ड जितना जल्दी चेंज होगा, यहां पर मैग्नेटिक फ्लक्स उतना जल्दी चेंज होगा, और यहां पर मैग्नेटिक फ्लक्स जितना जल्दी चेंज होगा उतना ज्यादा ईएमएफ यहां इंड्यूस होगा। This is electromagnetic induction phenomenon. यानी मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने की वजह से जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है, जो करंट इंड्यूस हो रहा है, जिसमें कोई सेल नहीं लगा था फिर भी एक करंट आ रहा है, उसी को क्या बोलते हैं हम लोग? Electromagnetic induction. लेकिन एक बात आप लोग ध्यान दीजिएगा, बड़ा बड़ा इंपॉर्टेंट है वो। सपोज कीजिए मैंने यहां पर इस लूप के जगह एक थोड़ा सा बड़ा लूप लिया होता तो ज्यादा ईएमएफ इंड्यूस होता, क्योंकि ईएमएफ जो दो नंबर पे इंक्रीज हो रहा है वो मैग्नेटिक फील्ड का रेट चेंज एक नंबर पर डिपेंडेंट है। मतलब इस सर्किट में कितना ईएमएफ आएगा वो इस सर्किट का मैग्नेटिक फील्ड पे डिपेंडेंट होगा, लेकिन एरिया इसी पर डिपेंडेंट होगा, यानी ईएमएफ कितना डेवलप हो रहा है वो उसी के एरिया पर डिपेंडेंट होगा, एरिया ऑफ कॉइल टू। समझ गए? तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अच्छा, अब एक चीज और देखते हैं, स्टॉप कर दो।
एक फोन।